एक्सरसाइज थ्री करते हैं। फर्स्ट कर लिए थे, सेकंड कर लिए थे, थर्ड कर लिए थे। अब हमें क्या करना है, फोर्थ एंड फिफ्थ। फोर्थ कैसे करना है, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन, यानी कि इस तरीके से करना है। कैसे करना है घबराना नहीं है, हम पूरा करके बता दे रहे हैं। इसको आप बस कंटिन्यूसली आप वीडियो देखते जाइए विदाउट स्किप करके। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या है, question number twenty two, two x plus three y equal to six, ये फर्स्ट इक्वेशन है। तो थ्री ए आर एस Aggarwal का question number twenty two, two x plus three y equal to six. तो क्या करते हैं, वाई को यहाँ रखते हैं और बाकी बात उधर भेज देंगे। तो सिक्स टू एक्स उस साइड गया तो क्या हो जाएगा, तो माइनस टू एक्स, इस साइड प्लस है तो टू एक्स। फिर y इक्वल टू क्या कहते हैं, हम फ्री रखेंगे, six minus two x by three. Coordinate कर लेते हैं एज इट इज़ जैसे पहले किए थे, एक्स और वाई। अच्छा, अगर यहाँ हम एक्स लेते हैं जैसे पहले बता दिए थे वहाँ पे उसी तरह, ठीक। अब एक्स यहाँ पे हम क्या लेंगे, चलिए एक्स अगर हम जीरो ले ले तो, एक्स अगर जीरो ले ले तो वाई कितना हो जाएगा, एक्स जीरो देंगे यहाँ पे तो क्या होगा, ये टर्म तो जीरो हो गया, तो सिक्स बाई थ्री यानी कि यहाँ पे क्या आ जाएगा टू। नहीं समझ में आया तो चलिए फिर से बनाते हैं। एक्स इक्वल टू अगर जीरो लेते तो वाई का इक्वेशन क्या आएगा, six minus two x by three, तो यहाँ होगा six minus two into zero by three equal to six minus zero by three यानी six by three equal to two, ठीक। इसी तरह ये पुट कर दे, इसी तरह सारा कर लेंगे। अगर हम इसमें वैल्यू ले लेते हैं, कितना ले लें यहाँ पे, अगर हम सोचिए अगर हम टू लेते तो four, six minus two, fraction में नहीं लाना है, जो भी लाएंगे हम होल नंबर में लाएंगे। अगर हम फोर ले, फोर टू जा एट नहीं, फाइव ले ले फाइव टू जा सिक्स, हाँ अगर हम x का वैल्यू सिक्स ले ले तो x का वैल्यू अगर हम सिक्स लेते हैं तो यहाँ सिक्स टू जा क्या हो जाएगा ट्वेल्व, तो माइनस ट्वेल्व और सिक्स तो कितना हो जाएगा minus six, minus six by three equal to minus two, यानी माइनस टू कोऑर्डिनेट आ गया, तो जीरो टू और इसका सिक्स माइनस टू, ओके। चलिए सेकेंड इक्वेशन, ये तो फर्स्ट इक्वेशन था, सेकेंड इक्वेशन क्या है गौर से देख लेते हैं, दिख रहा ब्लर कर, हाँ, four x plus six y equal to twelve, okay. क्या four x plus six y equal to twelve, ये सेकेंड इक्वेशन है। तो हमको बस वाई इस साइड रखना, बाकी बात को उस साइड सेंड कर देना, तो ट्वेल्व माइनस फोर एक्स हो जाएगा, बिल्कुल। वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, twelve minus four x by six हो जाएगा। फिर से लिख लेते हैं यहाँ पे इक्वेशन, यानी क्या आया equation, y, y equal to twelve minus four x by six, okay. अब यहाँ पे हम ये बना लेते हैं कोऑर्डिनेट के लिए, एक्स और वाई यहाँ पे जल्दी जल्दी कर लेंगे। अगर एक्स ज़ीरो ले लेते हैं तो कितना हो जाएगा? तो यानी कि twelve minus zero equal to twelve by six तो ये ट्वेल्व बाई सिक्स क्या हो जाएगा? तो अगर यहाँ पे हम ज़ीरो लेते हैं तो ये टू हो जाएगा, ओके। अगर हम यहाँ पे थ्री ले लेते हैं तो twelve minus twelve equal to zero, ये ज़ीरो हो गया, यानी ज़ीरो और ज़ीरो एंड टू हो गया, सेकेंड हो गया थ्री एंड ज़ीरो हो गया, ठीक। अब ग्राफ कर लेते हैं, तो ग्राफिंग तो पहले से आता है, तो ग्राफ कर लेते हैं। ग्राफ में क्या क्या चीज़ का ध्यान रखना है हमेशा, एक तो यहाँ पे हम जब भी लिखेंगे तो एक्स एक्सिस देंगे, एक्स एक्सिस, ये हमारा क्या हो गया वाई एक्सिस, ये क्या हो गया वाई डैश या वाई कॉम्प्लीमेंट कर लीजिए, और ये क्या हो गया मेरा एक्स। अब यहाँ पे हम स्केलिंग कर लेंगे, यहाँ पे ज़ीरो दे देंगे या ओ दे देंगे जो भी, ये वन टू, थोड़ा सा ध्यान दे के थ्री टू थ्री फोर और फाइव ले लेंगे, ठीक है। स्केल ले लेते हैं, यहाँ पे स्केल लेना बड़ा ज़रूरी है, स्केल अगर नहीं लीजिए मार्क्स कट जाएगा। Ten small box equal to one unit, okay, सारा कुछ हो गया। देख लेते हैं पहला क्या है, फर्स्ट क्या है ज़ीरो टू, तो यानी क्या होना चाहिए, मैं बताया था पहले, हमेशा जो भी होगा वो पहले एक्स को हम प्रेफरेंस देंगे। तो, तो एक्स मेरा क्या लेना है ज़ीरो टू, दोनों पॉजिटिव है, तो यानी जी एक्स मेरा ज़ीरो और वाई टू, तो यानी कि ये यहाँ हो गया। सेकेंड क्या है सिक्स माइनस टू, यानी एक्स मेरा क्या हो जाएगा सिक्स, यहाँ फाइव तक ही ग्राफ लिया, ये हो गया सिक्स और ये क्या हो जाएगा माइनस टू, तो यानी कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे ग्राफ छोटा हो गया सॉरी, ठीक। चलिए दूसरे, ये एक का हो गया, तो इसके लिए हम क्या कर लेते हैं ड्रॉ, ये एक लाइन हो गया फर्स्ट इक्वेशन का, फिर सेकंड करते हैं, इसका क्या है ज़ीरो और two, zero and two, x हो गया मेरा ज़ीरो, वाई होगा टू, यानी एक्स हो गया ज़ीरो वाई हो गया टू, यानी कि सेम। एंड क्या है थ्री ज़ीरो, एक्स मेरा थ्री होगा ये ज़ीरो होगा, यानी कि सेम इसी लाइन पे बन गया, तो इसको बनाने का ज़रूरत नहीं है, यानी कि दोनों क्या हो गया सेम हो गया। तो इसी को यानी एक लाइन पे ही दूसरा लाइन अगर बन जाए, अगर हम ड्रॉ करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, इसी लाइन पे ड्रॉ करना होगा, तो सेम। तो इसी टाइप का अगर, अगर इस टाइप एक लाइन पे ही दूसरा लाइन का इक्वेशन हो जाए, यानी कि कोऑर्डिनेट अलग अलग हो सकता है, जब बनाएंगे तो सेम, जब स्केच करेंगे लाइन का तो सेम, दोनों लाइन सेम हो जाएगा। तो अगर इस टाइप का आएगा तो उसको हम क्या कहेंगे इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन, यानी एक्स और वाई का यहाँ हम इक्वेशन वैल्यू निकालने जाए तो एक्स वाई का यहाँ भी वैल्यू सेम होगा, एक्स वाई का यहाँ भी वैल्यू सेम होगा, अगर यहाँ भी निकाले तो सेम होगा।
तो एक ही लाइन बने, ऐसा ग्राफ इक्वेशन दो हो, बट जब हम लाइन बनाएँ दो इक्वेशन के हेल्प से तो एक ही लाइन बनना चाहिए। एक लाइन जब बने और दूसरा इक्वेशन के कोऑर्डिनेट से जब हम बनाएँगे तो उससे भी इसी लाइन पे बन जाना चाहिए। नहीं जो पहला लाइन बनाए थे उस पे दूसरा लाइन अगर आ गया तो वो क्या कहलाएगा, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन। ठीक, समझ गया। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा था कि हमें शो करना है ग्राफिकली, तो हम शो कर दिए ग्राफिकली, बस यही चीज़ करना है। ये करेंगे, फिर सेकंड ये करेंगे, फिर उसके बाद क्या करेंगे, ग्राफ बना लेंगे। फिर नीचे क्या लिखे, hence it is proved that कि given graph is infinitely many solution. समझ गए, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन कैसे होगा, एक देखिए जैसे इसका बना है तो उसके लिए जो लाइन हम बनाए यहाँ पे, जैसे इस कोऑर्डिनेट, इस कोऑर्डिनेट से ये जो लाइन बनाए, ये जो लाइन बनाए, और जब ये कोऑर्डिनेट बनाएँगे इस चीज़ पे तो उसके लिए भी क्या होगा, सेम लाइन। जब सेम लाइन बने तो it means that what, infinitely many solution. तो ये प्रूव हो गया। ठीक, ये वाला समझ गए। अब ये वाला बनाते हैं, करते क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है कि show graphically that each of the following given system of equation is inconsistent, यानी हैज़ नो सॉल्यूशन, यानी कोई सॉल्यूशन नहीं होना चाहिए। तो जो पहला वाला बनाए थे लाइन, एक ही लाइन बना था दो इक्वेशन के लिए, इसमें क्या होगा कि दो लाइन बनेगा मगर आपस में इंटरसेक्ट नहीं करेगा, इंटरसेक्ट नहीं करेगा, क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 26 लेते हैं, अब बनाते हैं। यहाँ पे भी शो करना है, प्रूव करना है, कोई आंसर नहीं लिखना है, बस हमें शो करना है। यहाँ तो इक्वेशन क्या हो गया, x minus two y equal to six, तो minus two y equal to six minus x, तो ये क्या हो जाएगा, y equal to six minus x by minus two. Okay, coordinate निकाल लेते फटाफट, एक्सपर्ट हो जाना इस चीज़ में, टाइम नहीं लगना चाहिए। अगर हम x zero लेते हैं तो y क्या, अगर जीरो लेते तो सिक्स माइनस टू यानी क्या आ गया, माइनस थ्री। ओके, अगर हम डायरेक्ट हम क्या करते हैं, x का वैल्यू सिक्स ले लेते हैं तो y क्या आ जाएगा, six minus six equal to zero, zero by minus two equal to zero, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट मेरा जीरो माइनस थ्री, क्वाड्रेंट नहीं sorry coordinate, and six second coordinate हो गया, ये हो गया। चलिए सक ये तो फर्स्ट इक्वेशन हो गया, ठीक। अब सेकेंड क्या है, इसी इक्वेशन, इसी क्वेश्चन का सेकेंड इक्वेशन क्या है, थ्री X minus six y equal to zero, तो minus six y equal to minus three x, minus minus cancel, तो six y equal to three x, y equal to three x by six, तो ये हो जाएगा actually x by two, because यहाँ तो कट जाएगा ऐसे करके एक्स बाई टू। कोऑर्डिनेट कर लेते, फटाफट बना लेते एक बॉक्स, ठीक। एग्जाम में भी इसी तरह करना, कोई घबराना नहीं, ईजिली बन जाएगा, टाइम नहीं लगेगा। स्टार्टिंग में हम धीरे स्लो स्लो बता रहे थे, अभी स्पीड में बन जाएगा, अब दो मिनट तीन मिनट पाँच मिनट में एक क्वेश्चन ये पक्का बन जाएगा। अगर x इक्वल टू जीरो लेते हैं, x अगर जीरो लेते हैं तो y भी क्या हो जाएगा, जीरो बाई टू, y भी क्या हो जाएगा, zero by two equal to zero. X zero लेंगे तो y भी क्या हो जाएगा, जीरो। अगर x टू लेते हैं तो y क्या हो जाएगा, two by two equal to one हो जाएगा, हो जाएगा ना। यहाँ पे देखिए अगर x हम वन लिए तो y क्या हो जाएगा, y equal to x by two है, तो two by two equal to क्या हो गया, वन हो गया, ठीक। तो यहाँ पे भी निकल गया, पहला कोऑर्डिनेट जीरो जीरो, दूसरा टू वन। तो यहाँ पे हम ये करते हैं, ये पहले से हम स्केल कर लिए हैं, स्केल ये ले लेंगे, ये ले लेंगे, ये सब ले लेंगे, ये सब ध्यान देंगे, कभी भी ग्राफ में जब बनाएंगे ये बिल्कुल बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है, ओके। तो पहला कोऑर्डिनेट यहाँ पे क्या है, जीरो माइनस थ्री, तो यानी x मेरा जीरो, y होगा माइनस थ्री, माइनस थ्री यहाँ पे होगा इस लाइन पे, ओके। और सेकेंड क्या होगा, सिक्स और जीरो, यानी x मेरा सिक्स होगा, यहाँ पे था x सिक्स होगा और जीरो होगा ये वाला, ठीक। तो क्या करेंगे हम यहाँ पे ऐसे क्या कर लेते हैं, एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इस पे इक्वेशन लिख देंगे, ठीक। चलिए लाइन ड्रॉ कर लिए, उस पर इक्वेशन लिख दिए। अब चलते हैं सेकेंड की ओर। सेकेंड क्या था, जीरो जीरो, यानी कि कहाँ पे, यहाँ पे जीरो जीरो, एक्स और वाई जीरो जीरो यहाँ पे होता है। और सेकेंड कोऑर्डिनेट क्या है, टू वन, यानी एक्स टू होगा वाई वन होगा, तो पॉजिटिव है दोनों, तो इस कोऑर्डिनेट में एक्स टू होगा वाई वन होगा, तो यहाँ पे। और इसको भी हम क्या करेंगे, मैच कर लेंगे। देखिए तो पैरेलल हो रहा है ना, अगर लाइन पैरेलल हो जाए तो यानी नो सोल्यूशन, एक्स और वाई का वैल्यू ही नहीं आएगा इस केस में, ठीक। तो इसको स्केच ड्रॉ कर लिए और इस पे क्या करेंगे, इक्वेशन लिख देंगे। इक्वेशन क्या था, three x minus six y equal to zero, three x minus six y equal to zero. अब ये क्वेश्चन क्या कर रहा था कि हमें शो करना है कि, कि नो सॉल्यूशन, यानी बताइए x और y का वैल्यू निकालना है, ग्राफिकली निकलेगा नहीं निकलेगा, जब तक इंटरसेक्ट नहीं करेगा तब तक x का वैल्यू निकलेगा। एक यूनिक सॉल्यूशन जो अपना लोग पहले वाले वीडियो में जो बताए थे वो यूनिक सॉल्यूशन था, कहीं इंटरसेक्ट करता था, यानी कि जो इक्वेशन दिया है एक्स वाई का एक ही वैल्यू होगा। मेनी सॉल्यूशन यानी जो एक स्ट्रेट एक लाइन पे दूसरा लाइन बन जाता है, एक लाइन पे दूसरा लाइन जो ड्रॉ हो जाता था उसमें क्या एक्स वाई का मिलियंस ऑफ वैल्यू हो सकता है और इसमें क्या होगा, एक भी वैल्यू नहीं होता, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, नो सोल्यूशन। तो ये लिख देना है, लास्ट में हम क्या लिख देंगे, hence it is proof the given equation has no solution, यानी एक्स और वाई का वैल्यू ही नहीं आएगा। आप सब्स्टिट्यूशन मेथड से कर लीजिए या एलिमिनेशन मेथड से, इसमें एक्स और वाई का वैल्यू ही नहीं आएगा। ओके, चलिए good night. Next video exercise three B जो सब्स्टिट्यूशन मेथड है, अगले दो तीन दिन बाद आपको यूट्यूब पे अवेलेबल हो जाएगा। Okay, thank you.